नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand lives में। दोस्तों, राज्य सरकार द्वारा अब यहां पर बेरोजगारी भत्ता देने का निर्णय लिया गया है और झारखंड के सभी जिलों से ये नोटिस निकल कर आ रही है कि अब जो है आप यहां पर आवेदन कर सकते हैं बेरोजगारी भत्ता के लिए। तो इसके लिए क्या प्रक्रिया है, क्या योग्यता रखी गई है, कैसे आपको क्या करना है, फॉर्म कहाँ भरना है, कहाँ जमा करना है, कैसे भरना है, क्या क्या भरना है, ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर पूरी डिटेल्स में इस वीडियो में देखेंगे, जानेंगे, समझेंगे। तो दोस्तों, अगर आप J L Jharkhand live channel में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स आएगा, वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और चलिए हम लोग यहाँ पर पूरे डिटेल्स में देखते हैं कि आप बेरोजगारी भत्ता के लिए कैसे आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं और कौन लोग एलिजिबल हैं यहाँ पर आवेदन करने के लिए। तो यहाँ पर देख लीजिए, ये पलामू जिला का यहाँ पर ये ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है पलामू जिले की तरफ से श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग के द्वारा। तो MUKHYAMANTRI PROTSAHAN YOJNA के अंतर्गत बेरोजगारी भत्ता जो है वो युवाओं को दिया जाएगा जो बेरोजगार हैं। तो राज्य सरकार राज्य में बेरोजगारी को समस्या का समाधान के लिए राज्य के शहरी एवं ग्रामीण बेरोजगार युवाओं को रोजगार से जोड़ने एवं सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से वर्तमान सरकार द्वारा सहायता राशि उपलब्ध कराना है। तो यहाँ पर देख लीजिए, योजना का जो नाम है वो MUKHYAMANTRI PROTSAHAN YOJNA है और योग्यता जो रखी गई है, इसके लिए योग्यता जो रखी गई है वो यहाँ पर देख लीजिए। तो राज्य के विभिन्न विभागों द्वारा संचालित कौशल प्रशिक्षण के तहत अल्पकालीन प्रशिक्षण, सरकारी आईटीआई, सरकारी पॉलिटेक्निक, अन्य सरकारी व्यावसायिक पाठ्यक्रम जो नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क से अलाइंड हो से उत्तीर्ण एवं सरकार के द्वारा स्थापित मानकों पर सफलता पूर्वक प्रमाणित होना चाहिए। तो जो भी यहाँ पर जो रोजगार के उद्देश्य से संस्था चल रहे हैं वहाँ पर जो है वो आपका क्वालिफिकेशन यहाँ पर होना चाहिए। जो अभ्यर्थी एलिजिबल है, क्या क्या इसके लिए योग्यता रखी गई है वो देख लीजिए। तो आवेदक यहाँ पर बेरोजगार होना चाहिए, अर्थात आवेदक न तो सार्वजनिक निजी क्षेत्र से जुड़े हो और न ही स्वरोजगार से जुड़े हो। तो किसी भी स्वरोजगार से या फिर किसी भी कहीं पर भी आप काम नहीं कर रहे होना चाहिए, ठीक है। आप बेरोजगार हैं तब आप यहाँ पर जो है वो आवेदन कर सकते हैं। आवेदन झारखंड के नियोजनालय में निबंधित होना चाहिए। तो नियोजनालय में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए वहाँ पर। अगर रजिस्ट्रेशन नहीं है तो आप रजिस्ट्रेशन जाकर करवा लीजिए, फिलहाल अभी भी करवा सकते हैं, इसमें कोई समस्या नहीं है, ठीक है। लेकिन नियोजनालय में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। योजना हेतु चिन्हित पाठ्यक्रम के लिए निर्धारित जो अर्हता रखी गई है, अर्हताओं के अनुरूप शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए, ठीक है। तो जो भी पाठ्यक्रम के लिए आप यहाँ पर शिक्षा यहाँ पर ग्रहण कर रहे हैं जिस भी संस्था में, तो वहाँ पर उसके अनुसार आपका शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए। और उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, झारखंड राज्य का निवासी यहाँ पर होना चाहिए, डोमिसाइल आपका यहाँ पर झारखंड का होना चाहिए।
वह किसी ऐसे अपराध से अभियुक्त न हो जिसकी वजह से, ठीक है, 48 घंटे या इससे अधिक के कारावास की सजा हुई हो। तो यहाँ पर आपको 48 घंटे से अगर अधिक का यहाँ पर जेल हुआ है तो आप यहाँ पर आवेदन नहीं कर सकते हैं। इस योजना का लाभ लेने हेतु किसी प्रकार की जो यहाँ पर देहरीकरण न हो, दोबारा आप यहाँ पर जो है फॉर्म जमा न करें, सिर्फ एक बार आपको यहाँ पर जमा करना है। इस योजना का जो लाभ हेतु किसी प्रकार का देहरीकरण न हो, स्वयं का बैंक खाता आधार कार्ड हो, ठीक है, आपका खुद का बैंक खाता भी होना चाहिए, साथ ही साथ आपका यहाँ पर आधार कार्ड भी होना चाहिए, स्वयं का बैंक खाता हो। और उसके बाद यहाँ पर नियोजनालय में निबंधन की तिथि को आवेदक की आयु 18 वर्ष से अधिक और 35 वर्ष से कम होनी चाहिए, यानी कि 18 से 35 साल के बीच में आपका उम्र सीमा है, तभी आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है इसमें कोई भी छूट उम्र सीमा में नहीं दी जा रही है। आवेदन की प्रक्रिया जो है वो यहाँ पर देख लीजिए, आपको आवेदन करना कहाँ पर है। तो आवेदक ने जिस विभाग शैक्षणिक संस्थान से प्रशिक्षण प्राप्त किया है उस विभाग में विहित प्रपत्र में शपथ पत्र सहित आवेदन करेंगे। तो जिस भी संस्थान में आप जहाँ भी पढ़ाई कर रहे हैं फिलहाल, वहाँ पर आपको फॉर्म भरकर जमा करना है, ठीक है। जहाँ भी आप जिस भी संस्थान में पढ़ाई कर रहे हैं वहाँ पर आपको फॉर्म भरकर, ये जो फॉर्म है मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ से फॉर्म डाउनलोड कर लीजिएगा। मैं आगे बताने भी वाला हूँ कि आप फॉर्म जो है वो क्या क्या भरना है आपको, तो फॉर्म डाउनलोड कर लीजिएगा। वो फॉर्म भर के आपके जितने सारे क्वालिफिकेशन के डॉक्यूमेंट्स हैं या फिर आपका बैंक खाता हो, आधार कार्ड हो, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर अटैच करके जमा करने हैं। पात्रता के अनुसार अर्हताधारी आवेदकों के लिए जो है यहाँ पर पाँच हज़ार रुपया प्रति एक वर्ष के लिए यहाँ पर दिया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो विधवा होंगी और जो आदिम जनजाति दिव्यांग के लिए 50% जो यहाँ पर अतिरिक्त राशि दी जाएगी, यानी कि उनको यहाँ पर साढ़े सात हज़ार रुपया दिया जाएगा, जो दिव्यांग हैं, जो विधवा हैं और जो यहाँ पर परित्यक्ता हैं, ठीक है, तो आदिम जनजाति हैं, उनको भी यहाँ पर 50% अधिक राशि दी जाएगी। तो इस तरह से आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। जिस भी संस्थान में आप यहाँ पर पढ़ाई कर रहे हैं आप वहाँ पर जो है वो फॉर्म भरकर जमा कर दीजिए उस संस्थान में। आपको कुछ करना नहीं है, कहीं दौड़ना नहीं है। हाँ, नियोजनालय में आपको रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है, अनिवार्य है, ठीक है। और किसी भी विशेष जानकारी के लिए आप जिला नियोजनालय कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं। कोई भी अगर जानकारी आपको प्राप्त करनी हो तो जिला नियोजनालय में जाइए, वहाँ पर पूछिए और वहाँ पर पता कर सकते हैं, ठीक है। तो फॉर्म इस तरह से आपको यहाँ पर मिलेगा, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और अन्य जिले को भी यहाँ पर जो है धीरे धीरे करके आ रही है, मैं एक एक करके आपको यहाँ पर बताते रहूँगा कि किस जिले में जो है फॉर्म आ गई है, आप वहाँ पर भर सकते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए फॉर्म इस तरह से मिलेगा, अपना नाम भरना है, यहाँ पर फोटो आपको चिपकाना है, पत, आ, पिता या पति का नाम यहाँ पर देना है, माता का नाम देना है, जन्म तिथि मेंशन करना है, किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आप यहाँ पर वो आपको यहाँ पर भरना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए नियोजनालय का नाम जो है यहाँ पर वो देख लीजिए, और निबंधन की तिथि यानी जिस तिथि को यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हुआ था आपका वो यहाँ पर भर लिखना है। अस्थायी पता पिन कोड के साथ यहाँ पर मेंशन करिएगा। वर्तमान अगर पता दूसरा है जहाँ पर अभी रह रहे हैं तो वो भी आप यहाँ पर भर सकते हैं सारी डिटेल्स में, आपको पूरा यहाँ पर फुल एड्रेस देना है पिन कोड के साथ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए डोमिसाइल अगर आपका यहाँ पर है, ठीक है, तो वो जो कि स्थानीय प्रमाण पत्र आपका होता है, तो वो अगर आपके पास है तो यहाँ पर आप अटैच कर दीजिएगा, नंबर मेंशन कर दीजिएगा। आवेदक संख्या, आधार संख्या पर आपको यहाँ पर लिखना है, आधार लिंक बैंक खाता संख्या, आधार से लिंक होना चाहिए आपका बैंक खाता, वही यहाँ पर आपको मेंशन करना है। बैंक का नाम दे दीजिएगा और I F S C code दे दीजिएगा। ठीक है, शैक्षणिक योग्यता आपकी क्या रही है वो यहाँ पर इस बॉक्स में भर दीजिएगा, किस विषय से कितनी प्रतिशत आपके यहाँ पर मार्क्स आई है। तकनीकी योग्यता जो रखी गई है, राज्य के विभिन्न विभाग द्वारा संचालित कौशल प्रशिक्षण के तहत अल्पकालीन प्रशिक्षण, सरकारी आईटीआई, सरकारी पॉलिटेक्निक एवं अन्य सरकारी व्यावसायिक पाठ्यक्रम जो नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क से उत्तीर्ण एवं सरकार द्वारा स्थापित मानकों पर सफलतापूर्वक प्रमाणित यहाँ पर होना चाहिए। तो जो संस्थान रजिस्टर्ड हैं वही संस्थान यहाँ पर जो है वो आपका आवेदन यहाँ पर फॉर्म जमा कर सकते हैं। ठीक है, जो संस्थान रजिस्टर्ड नहीं है वो यहाँ पर आपका फॉर्म नहीं जमा कर सकते हैं। ठीक है, तो शपथ पत्र यहाँ पर आपको फिर यहाँ पर दिया गया है कि आप झारखंड के अस्थायी निवासी हैं, किसी रोजगार या स्वरोजगार से आप नहीं जुड़े हुए हैं और किसी न्यायालय से किसी अपराध के सजा जो है प्राप्ति नहीं हुई है। यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है और यहाँ पर साइन करना है, ये आपका शपथ पत्र हो जाएगा। ठीक है, तो ये यहाँ पर इस तरह से आपको फॉर्म भरना है और फॉर्म भर के आपको जिस भी संस्थान में आप पढ़ रहे हैं आप वहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। एक एक करके आप अपने ज़िले की वेबसाइट में भी चेक कर सकते हैं, आप जिस भी ज़िले से बिलोंग करते हैं, और नहीं तो मैं फिर आपको यहाँ पर सूचित करता रहूँगा कि आप यहाँ पर किस ज़िले से बिलोंग करते हैं, तो आपका यहाँ पर ये फॉर्म भरने की जो तिथि है या फॉर्म भरने का जो समय है वो यहाँ पर आ गया है, फॉर्म जारी कर दिया गया है। तो फिलहाल दोस्तों ये अपडेट्स थी, आगे जो भी अपडेट्स होगी हर अपडेट्स आप तक हम यहाँ पर पहुँचाते रहेंगे। अगर आपको वीडियो दोस्तों पसंद आई जरूर लाइक करिए और दोस्तों के साथ, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि अन्य लोग भी इसका लाभ उठा सकें और अधिक से अधिक जुड़ सकें और सारी जानकारी यहाँ पर पा सकें।
यदि आप JPSC की तैयारी कर रहे हैं तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ के लिए डाउनलोड करें आज ही हमारा।